लगता है आपको क्या Shaheen Shah Afridi पाकिस्तान के लिए एक बेहतर कप्तान साबित हो सकते हैं? मैं आज इस वीडियो में कुछ बातें आपके साथ शेयर करूंगा, उसके बाद आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि क्या पीसीबी ने अच्छा डिसीजन लिया कि Shaheen Shah Afridi को टी ट्वेंटी I की कैप्टनशिप दे दी। सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो आ, पहला ही असाइनमेंट है Shaheen Shah Afridi को और लगातार आ, टीम पाकिस्तान तीन मैच हार गई है। पहले मैच में न्यूजीलैंड ने 226 रन बनाए, दूसरे मैच में न्यूजीलैंड ने एक सौ चौरानवे बनाए और वही तीसरे मैच में एक बार फिर से न्यूजीलैंड ने 224 रन बनाए। अगर आप पिछले 10 कप्तानों की बात करें तो 226 रन सिर्फ दो बार बने हैं और लगभग 250 से ज्यादा टी ट्वेंटी आईज टीम पाकिस्तान खेल चुकी है। इसमें से अभी सिर्फ दो बार ऐसा हुआ है कि पाकिस्तान को किसी भी टीम ने 226 या 226 से ज्यादा रन्स बनाए हैं। और अगर दूसरी तरफ से आप, आप देखेंगे सिर्फ तीन मैच में दो बार किसी टीम ने या न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान को 224 या 224 से ज्यादा रन्स बनाए हैं। तो यहां पर Shaheen Shah Afridi की कैप्टनशिप में पाकिस्तान को तीन बार हार का सामना करना पड़ा। और वही अगर आप देखेंगे इफ्तिखार अहमद, अगर वो बल्लेबाजी नहीं करते हैं तो उस मैच में ज़रूर वो गेंदबाजी अच्छी करते हैं, लेकिन तीनों मैच में ना ही पाकिस्तान के पास ऐसा कोई स्पिनर मौजूद था कि जो विकेटें आपको निकाल के देता हो और फिर इसलिए आपको इफ्तिखार अहमद की ज़रूरत नहीं थी। आप देखिए उसामा मीर जिस तरह से पीटे या बाकी जितने भी बॉलर्स हैं, तो क्या इफ्तिखार अहमद को ट्राई नहीं करनी चाहिए? क्या इफ्तिखार अहमद को गेंदबाजी नहीं देनी चाहिए? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि तीनों मुकाबलों में इफ्तिखार अहमद से गेंदबाजी नहीं कराई गई। उसके बाद जिस तरह से Shaheen Shah Afridi ने कहा कि हम डिफरेंट कॉम्बिनेशंस ट्राई कर रहे हैं और Babar azam को ओपनिंग जैसे वो करते हुए आ रहे थे, अब वो वन डाउन वो आते हैं, तो क्या वो डिसीजन ठीक था? क्योंकि अगर आप देखेंगे तो पहले मुकाबले में भी आपकी जो ओपनिंग पार्टनरशिप है वो ज्यादा नहीं चली, सेम दूसरे मुकाबले में और तीसरे मुकाबले में भी ऐसे ही। और फिर जब Babar azam आते हैं, चाहे आप उसको नंबर दो पे खिलाए, नंबर तीन पे खिलाए, तो लगातार Babar azam रन बना रहे हैं। और इस सीरीज में Babar azam ने जितने भी मैच खेले हैं लगातार फिफ्टीज बना रहे हैं और दूसरी तरफ से बाबर को किसी भी बल्लेबाज का साथ नहीं मिल रहा है। हालांकि स्ट्राइक रेट का बहुत ज्यादा इश्यू बताया जा रहा था कि बाबर स्ट्राइक रेट उनकी अच्छी नहीं होती, लेकिन अगर आप तीनों मुकाबलों में देखेंगे तो डेढ़ सौ से ज्यादा के स्ट्राइक रेट से Babar azam ने ये रन्स बनाए हैं।
उसके बाद और एक जो मुझे लग रहा है, क्योंकि हारिस रऊफ को हमें मालूम है कि पहले से ही रन्स पड़ रहे हैं। आप वर्ल्ड कप में देखिए सबसे ज्यादा रन्स पड़ने वाला खिलाड़ी था, या जो एक बॉलर था जिसने सबसे ज्यादा रन्स खाए हो वर्ल्ड कप में। अब उसके बाद उन्होंने टेस्ट खेलने से मना कर दिया और टी ट्वेंटीज में हालांकि उनका रिकॉर्ड अच्छा है, काफी विकेट्स ले रहे हैं, लेकिन क्या हारिस रऊफ को पहले ही ओवर देना, क्या ये गलत डिसीजन नहीं है? हमने बार बार देखा है कि जो टेल एंडर्स है या डेथ ओवर्स में हारिस रऊफ एक अच्छे बॉलर बनते हैं। हारिस रऊफ आखिरी ओवर्स में विकेट लेते भी है और ज्यादा रन्स भी नहीं देते। तो क्या पहले जमान खान से ओवर नहीं कराया जाता? क्या मोहम्मद वसीम जूनियर को पहले ओवर नहीं कराया जाता? लेकिन नहीं, तो इसीलिए जो हारिस रऊफ है उनको आज भी मार पड़ी है। एक ही ओवर में लगभग तीस रन पड़े थे। उसके साथ साथ और भी बहुत सारी गलतियां हैं, क्योंकि अब अगर मोहम्मद रिजवान को अगर आप देखेंगे तो ये ना बैटिंग की हड्डी है पाकिस्तान टीम में। अगर रिजवान या बाबर नहीं चलते तो फिर आप मैच नहीं जीतते हैं। और अगर कभी भी आपको बड़ा टोटल चेस करना है तो बाबर और रिजवान का खेलना सबसे ज्यादा जरूरी हो जाता है, इन दोनों का खेलना। अगर इन दोनों में से कोई एक आखिर तक खेलता है और बाकी जो बल्लेबाज है वो उनको साथ देते हैं, जैसे अगर बाबर ने आज खेला या दूसरे मुकाबले में भी बाबर ने एंड तक बैटिंग की, आखिर में वो मैच फिनिश नहीं कर पाए। अगर जो फिनिशर्स है जिनको ये रोल है कि आप मैच फिनिश करो, जैसे आजम खान थे, इफ्तिखार अहमद थे, तो अगर वो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभाती तो बाबर का जो रोल है, जैसे मैं बार बार कहता आ रहा हूं कि बाबर के अराउंड आप खेलते हैं, बाबर आपका मेन बल्लेबाज है और बाबर आपको डेढ़ सौ, एक सौ साठ के स्ट्राइक रेट से रन बना के देगा। उसके बाद अगर आखिर में तीस गेंदों पर आपको पचास, साठ, सत्तर रन करने हैं तो वो आपका काम है, वो बाबर का काम नहीं है। तो ये चीजें आप खुद देखिए कि किस तरह से आ, जो Shaheen Shah Afridi है, क्या वो पाकिस्तान के लिए बेहतर साबित हो सकते हैं या नहीं। आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए। फिलहाल आप मुझे इजाजत दीजिए, आप अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।